नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे Covid-19 की जो वैक्सीन्स का घोषणा की गई है कि हमने 1 बिलियन डोजेस दे चुके हैं और ये दुनिया में एक रिकॉर्ड किस्म का है। सत्यजीत, पहली बात तो ये है, जब हम कहते हैं एक बहुत अनोखा चीज़ है, हम इसको नज़रअंदाज कर रहे हैं कि हमारी पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा है, दुनिया में दूसरे नंबर की है और हम टीका में भी दूसरे नंबर में है, चीन पहला नंबर में है। इसीलिए हम अगर कहें कि सबसे ज़्यादा हमने टीका दिए हैं, ये दोनों चीज़ को हमें बतलानी पड़ेगी।
तो दो तरीकों से ये जो अपनी पीठ थपथपा रहे हैं हम लोग, उसके बारे में दो अलग-अलग तरीकों से हमने सोचना चाहिए। पहली बात तो ये है कि वाकई अच्छी बात है कि 100 करोड़ टीकों के डोज हमने आज तक दिलवाए हैं और टीकाकरण अभियान जैसे भी हो जारी है, चल रहा है। ये देश के लिए, देश के स्वास्थ्य के लिए बड़ी अच्छी बात है, इसमें कोई शक नहीं है। वो कहने के बाद इस पर थोड़ी नजर डालें कि 100 करोड़ डोजों का, टीकों के मतलब क्या है। अब ये याद रखिएगा कि टी-, टीकाकरण पूरा तब होता है जब दो डोज दिए जाते हैं। तो सवाल दो तरीकों से पूछे। एक तो आबादी के मुद्दे को नजर में रखते हुए कितनी फीसदी आबादी तक टीकाकरण पहुंचा है, ये हुआ
टारगेट की, टारगेट पॉपुलेशन की कितने भाग हमने टीकाकरण की है,
पूर्ण टीकाकरण, पूरा टीकाकरण यानी कि दो डोजों का टीकाकरण कितने लोगों का हुआ है। तो इसका जवाब ये है कि आज तक बीस फीसदी, इक्कीस फीसदी लोगों का टीकाकरण पूर्ण हो चुका है। इस जी, इसमें याद रखने वाली बात यह भी है कि दस फीसदी से बीस फीसदी तक आने को हमें आठ एक हफ्ते लगे हैं।
दो डोज मिल चुके हैं।
अब हर दस फीसदी बढ़ंत को अगर आठ हफ्ते लगने हैं तो अपन में से कोई भी आंकड़े गिन के बता सकता है कि पूरा टीकाकरण देश का होने के लिए और कितने महीनों का की अवधि लगेगी।
आप जो कह रहे हैं उसके मुताबिक साल के अंत तक हमारा एक टारगेट था कि हम टारगेट पॉपुलेशन को 70-80 फीसदी कम से कम टीकाकरण कर लेंगे। तो उस लक्ष्य से हम कितना दूर रहेंगे अगर इस वक्त की रफ्तार जारी रहे और ये भी हम देख रहे हैं इस इस रफ्तार में एक्चुअली कुछ स्लोइंग डाउन है, धीमी गति इस वक्त देख नज़र में आ रहा नज़र में आ रहा है। तो इसको देखते हुए क्या लगता है हमारी लक्ष्य कितना दूर तक पूरा कर पाएंगे?
तो जवाब में मैं ये कहूंगा कि जो अभी मैंने कहा कि हर दस फीसदी बढ़ंत को हमें अगर आठ हफ्ते लगने हैं और आज की तारीख में हमने बीस इक्कीस फीसदी पूरा टीकाकरण किया हुआ है, तो अपन ने कोई आंकड़े बताने की जरूरत नहीं है, सबके सामने है कि साल के अंत तक, जो कि अभी से दो महीने भी दूर नहीं है, कहां तक अपन पहुंच पाएंगे पूर्ण टीकाकरण के लिए।
चालीस परसेंट पैंतालीस परसेंट से ज़्यादा पहुंचने की चांस नहीं है।
जी, लेकिन मैं इसके आगे जाके आपने जिस बात पे बात का निर्देश किया है उस पर आना चाहूंगा कि अपन ने 20 फीसदी पूर्ण टीकाकरण किया है, लेकिन 50 फीसदी से ज्यादा एक डोज का टीकाकरण किया है। अब ये जो फर्क है, दुनिया में तकरीबन सबसे बड़ी मात्रा का फर्क है ये एक डोज और दो डोज वाले आंकड़ों में। तो अब इस फर्क को जो दुनिया में सबसे ज्यादा है उसे कई तरीकों से देख सकते हैं। एक तो यह है कि हम जोर धड़ल्ले से पहले डोज के पीछे पड़े हैं, जो सरकारी व्यवस्थाएं निस्संशय कहेंगी कि हम जितना व्यापक पैमाने पर हो सके टीकाकरण पहुंचाना चाह रहे थे, इसलिए पहला डोज पहुंचाया है, दूसरा डोज थोड़ी कम रफ्तार से पहुंचाया है। इसमें हो सकता है उसमें थोड़े बहुत इश्तेहारी मुद्दे भी हैं कि बड़े पैमाने पर कौन से आंकड़े बढ़ पाएंगे, इसकी कोई सोच रख के सरकारी व्यवस्थाएं इसके पीछे पड़ी होंगी। लेकिन इसमें और एक मुद्दा तकनीकी तौर से जो स्वास्थ्य व्यवस्था तज्ञ हैं वो कहते हैं, वो ये है कि हमने Covishield के पहले और दूसरे डोज, Covishield टीके के पहले और दूसरे डोज के दरमियान का वक्त चौदह सोलह हफ्तों का रखा, बारह से सोलह हफ्तों का रखा हुआ है। ये दुनिया में काफी ज्यादा है। दुनिया में आम तौर से टीकों का दो डोजों के दरमियान का वक्त चार से आठ हफ्तों तक होता है। तो हो सकता है कि इस बड़ी गैप की वजह से हमारा पहला डोज का टीकाकरण जोर रफ्तार से चल रहा है, दूसरे रफ्तार का थोड़ी, दूसरे डोज का थोड़ी कम रफ्तार से चल रहा है। और इसको पुष्टि मिलती है हाल के आंकड़ों में, जहां दूसरे डोज वाले लोगों के आंकड़े बढ़ रहे हैं, पहले डोज वाले लोगों के आंकड़े कम हो रहे हैं। अब एक तौर से यह अच्छी बात है कि जिन्हें पहला डोज मिला है वो दूसरे डोज के लिए आ रहे हैं, उन्हें दूसरा डोज मिल रहा है, अच्छी बात है, उनका पूरा टीकाकरण हो रहा है। लेकिन पहले डोज वाले जो लोग हैं उनके आंकड़े अगर कम हो रहे हैं तो इसका मतलब एक तो ये हो सकता है कि काफी बड़े पैमाने पर वैक्सीन को लेकर बेचैनी है लोगों में और लोग आ नहीं रहे। दूसरा तो ये हो सकता है कि वैक्सीन के उतने डोज की उपलब्धि नहीं है और इसलिए पहले डोज वालों तक वैक्सीन पहुंच नहीं रहा। और इसलिए जो आपने पूछा कि साल के अंत तक कितने फीसदी लोगों का पूरा टीकाकरण होगा, तो उसमें जिन 50 फीसदी लोगों तक पहला डोज पहुंचा है उनमें कुछ हद तक पूरा टीकाकरण दूसरे डोज के साथ होगा, लेकिन कितने नए लोगों तक टीकाकरण पहुंचेगा उसको लेकर इन आंकड़ों से सवाल खड़े होते हैं। तो ये सब सोचने की, उसके बारे में कुछ समाधान सोचने की और जो टीकाकरण अभियान है उसको बढ़ावा देने की, उसमें बदलाव करने की सबूरी की, सोच की, लगन की जरूरत है। ये कोई उत्सव मनाने की बात नहीं।
ढिंढोरने की बात नहीं है। सत्यजीत, आप जो कह रहे हैं इसमें एक सवाल इस पे और भी आता है, क्या अभी ये भी हालत है कि जिनके पास पैसे हैं वो तो आसानी से टीके लगा पा रहे हैं, पर जिनके पास पैसे नहीं है, सरकारी स्कीमों पर डिपेंड कर रहे हैं, उन तक टीका इस तरह से नहीं पहुंच पा रहा है?
हो सकता है, लेकिन सच्चाई तो ये है कि हाल में हमने सरकारी सार्वजनिक टीकाकरण केंद्रों पर बड़ी-बड़ी लाइनों के चित्र तो नहीं देखे माध्यमों के जरिए। तो मेरे ख्याल में जहां कमी है वो केंद्रों तक टीके पहुंचने में और जिन सामाजिक गुटों तक टीकाकरण अभियान की जानकारी पहुंची नहीं है उन तक वो पहुंचाने में जो सरकारी व्यवस्थाएं असमर्थ रही हैं, ये बातें ज्यादा बुनियादी हैं, ना कि सिर्फ दोषों की उपलब्धि की खामियां
और डोज पहुंच भी पहुंच भी गए हैं, लोग तक कैसे पहुंचे ये सवाल है।
इसमें
और बहुत जैसे इन इलाकों में जहाँ पर डिस्पर्स पॉपुलेशन है, काफ़ी दूर में रहते हैं, वहाँ तक कैसे टीका पहुँचे ये भी सवाल है। सत्यजीत, हम हाँ आप कुछ आप कुछ कह रहे हैं।
इसमें मैं दो मुद्दे टीकाकरण अभियान के बारे में उठाना चाहूंगा जो उठते नहीं हैं। 100 करोड़ डोसों के ढोल ताशे कौन बजाता है? सरकारी मुलाजिम जो दिल्ली में बैठते हैं वो बजाते हैं। उन्होंने कोई टीकाकरण नहीं किया। टीकाकरण कौन करता है? टीके दूर दराज के गांवों तक कौन पहुंचाता है? जो छोटे लोग टीकाकरण अभियान में शामिल हैं जमीनी इलाकों में, वो करते हैं। सवाल याद में हमने ये रखना चाहिए और पूछना चाहिए कि क्या उनकी नौकरियां उतनी ही पक्की हैं जितनी सेक्रेटरीज की नौकरियां पक्की हैं? और इसका जवाब हमने व्यवस्था से, सरकार से मांगना चाहिए। ये हुई पहली बात। और दूसरी बात जो आपने बात कही कि 100 करोड़ का हमने ढिंडोरा पीटा है, तो 100 करोड़ का ढिंडोरा इसलिए पीटा है कि सवा सौ से ज्यादा करोड़ आबादी का देश है हम। दुनिया में दो ही देश ऐसे हैं, एक चीन है, एक हम हैं। और चीन के टीकाकरण के आंकड़े हमसे कहीं बढ़कर हैं। हम 20% पूर्ण टीकाकरण कर चुके हैं, चीन 50-60% से ज्यादा पूर्ण टीकाकरण कर, कर चुका है। तो अब किसके साथ सब स्पर्धा कम रहे, कर रहे हैं हम 100 करोड़ के आंकड़ों को लेकर? नेदरलैंड से, बेल्जियम से, पुर्तगाल से, कि हम, हम क्या कह रहे हैं, उनकी 100 करोड़ आबादी है और क्या मजाक की बात।
सत्यजीत, और एक चीज पे वापस आना चाहते हैं। आपको याद होगा कि हमारे जो साइंटिफिक एडवाइज़र टू पीएम है विजय राघवन, उन्होंने कहा था कि 3rd Wave अवसंभावी है, होएगा ही, और उसके बाद वो आ, क्या कहे, न्यूज़ लाइन से गायब हो गए एकदम, फिर वापस दिखाई नहीं पड़े। तो अभी के आंकड़े जो है वो ये दिखाता है कि अमेरिका सबसे ऊपर है दुनिया में, और जो देश पहले भी ऊपर रहे हैं वो ऊपर है, हम भी बहुत कम नहीं है। हकीकत है कि अमेरिका से काफ़ी कम है हमारा, आपने जो कहा पॉपुलेशन भी काफ़ी बड़ा है, पर हमारा संख्या भी काफ़ी है। हालांकि ज़्यादातर प्रदेशों में संख्या की जो नए केसेस आ रहे हैं कम है।
पर अभी थोड़ी सी चिंता की बात यह है कि थोड़ी सी बढ़त दिखाई पड़ रही है और ये आशंका है, हो सकता गलत निकले, कि क्योंकि फेस्टिवल सीज़न में काफ़ी छूट है, लोग काफ़ी मिल रहे हैं, एक दूसरे से मार्केट जा रहे हैं, ख़रीदारी कर रहे हैं, तो एक नॉर्मलसी की जो एक आशा है लोगों में, उस पर लोग मिलना जुलना भी बढ़ाए हैं। तो जो कहते हैं physical distancing, social distancing, physical distancing वगैरह चीज़ें काफ़ी दूर हो चुकी है। तो क्या आपको लगता है कि जो छोटी छोटी बढ़त दिखने को मिल रही है पश्चिम बंगाल में, मिज़ोरम में तो काफ़ी तेज़ी से बढ़ा है, पर दूसरे प्रांतों में भी कुछ देखने को मिल रहा है, थोड़ा सा बढ़त इस वक्त है। और हम जानते ही हैं पहले की अनुभव से कि जब शुरू होता है तो बहुत धीरे से शुरू होता है, पर एक बार तेज़ी पकड़ लेता है तो बहुत जल्दी वो एकदम क्या कहते हैं छलांग लगा के ऊपर पहुंच जाता है, क्योंकि उसको जो कहते हैं लॉगरिथमिक ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में बढ़ता है। तो क्या इसकी संभावना अभी आपको क्या लगता है कि अभी भी है? हालांकि भविष्यवाणी यहाँ पर कोई कर नहीं सकता, क्या संभावना है कि तीसरे वेव भी आ सकता है उसकी बिना ज्योतिषी विद्या के पालन किए? आप क्या इसके बारे में रोशनी डाल सकते हैं?
तो पहली बात ये कि विजय राघवन साहब ने जो बात कही थी बिल्कुल जायज थी कि एक वेव आएगी, दूसरी वेव आएगी और उसके बाद सब सुनसान हो जाएगा। जहां तक महामारी का सवाल है, ये नहीं होना है। महामारी आके जाके आके जाके धीरे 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 उसका अस्त हो जाएगा। तो ये तो होना ही है। और जैसे कि आप आंकड़े बता रहे हैं, वो कह रहे हैं कि ये इसी तरीके से हो रहा है। स्थानिक जो उद्रेक हो रहे हैं, जो विस्फोट हो रहे हैं, वो हो ही रहे हैं इधर उधर। कई राज्यों में वो उनके आंकड़े यहाँ तक हैं कि राज्य का आंकड़ा थोड़ा बढ़ रहा है, कई राज्यों में वैसा नहीं है, लेकिन और छोटे स्थानिक स्तर पर विस्फोट हो रहे हैं। दूसरी बात ये है कि ये जो हम 100 करोड़ को लेकर अपनी पीठ थपथपा रहे हैं, उससे एक यूं चित्र उभर आता है कि टीकाकरण कर चुके हैं, महामारी पे कब्जा पा, पा चुके हैं, अब घबराने की कोई बात नहीं है, दिवाली है, बस धूम से नाकुस बजाओ, दिवाली मनाओ। ये सरासर गलत बात है। और इस सरासर गलती का जो सबूत है वो बर्तानिया और अमेरिका के रूप में हमारे सामने है। जो जिन आंकड़ों का आपने जिक्र किया था, तो अमेरिका में आंकड़े बढ़े हैं और कहां बढ़े हैं? जिन इलाकों में जहां पे महामारी पर, महामारी के विज्ञान पर अविश्वास है, ऐसे इलाकों में आंकड़ों की बढ़ंत बहुत ज्यादा है। दूसरी ओर बर्तानिया है, जहां पे सरकारी स्तर पर, प्रशासनिक स्तर पर किस तरीके के उपाय किए जाएं, किस तरीके के निर्बंध डाले जाएं, इसको लेकर काफी संदिग्धता और अनिश्चितता है। और फलस्वरूप ये दिखाई दे रहा है कि अब उनके आंकड़े बड़े जोर शोर से बढ़ रहे हैं। तो हम ना 100 करोड़ के बा, बार, बारे में खूब खुश होते हुए सामाजिक दूरीकरण के जो उपाय है, जैसे कि नकाब का है, जैसे कि दूरीकरण का है, उन्हें छोड़ना भूल जाएं और फिर उन्हीं का सीखा सबक हमें फिर सीखना पड़े अपने अनुभव से, ये ना हो, इसलिए अपन ने ये सब याद रखना चाहिए।
कहने का मतलब ये है कि पहले भी हम जीत हासिल कर चुके हैं, कोविड की हम घोषणा कर चुके थे, काफ़ी भारी वसूल हमें देना पड़ा बाद में। दोबारा ये गलती ना करें कि 1 बिलियन डोज हमने दे, दे चुके हैं, 100 करोड़ हो गया, अब तो हम खलास है, हमारी कोई चिंता नहीं है, ये नहीं सोचने का। हमें सामने रखना चाहिए, आंकड़े बढ़ रहे हैं तो तुरंत हमें कदम उठानी चाहिए और मान के चलना चाहिए कि वैक्सीन जब तक पूरी तरह नहीं हो जाएगी और इसके साथ-साथ नए ऐसे नस्ल नहीं दिखाई पड़ेगी जो कि वैक्सीन दोबारा एक हमारे डोज देने की ज़रूरत पड़े, दोबारा डोज देने की ज़रूरत पड़े, तब तक हमें सावधानी बरतनी चाहिए और इस पे निगाह रखनी चाहिए। धन्यवाद सत्यजीत हमारे साथ होने के लिए। आपके साथ ये बातचीत हम जारी रखेंगे। आज के लिए इतना ही। देखते रहिएगा NewsClick और ज़रूर हमारे वेबसाइट में भी आगे आइएगा और हमें अपना समर्थन भी जताइएगा हमारी सब्सक्रिप्शन लेकर।